पुणे बैंगलूर हाईवे में रात बेहत घतरनाक हास्सा हो गया। पुणे बैंगलूर हाईवे पर नावले पूल पर एक ट्रक इस कदर बेकाबू होगा कि दो चाहर नहीं पल की हाईवे पर तेज रफ्तार दोटती एक साथ 48 गाड़ियों के पर कच्छे उड़ा दिये। इस ब्यानक हास्से में 50 से अधिक लोग गायल हो गये हैं। हास्से के बाद 17 में मुंबई की और जाने वाली सड़क पक करीब 2-3 किलोमेटर का लंबा जाम लग गया। बताया जा रहा है कि ब्रेक फिल होने की वज़े से कंटेनर बेकाबू हो गया था। जानकारी मिली है कि महराश के पुणे में पुणे बैंगलूर हाइवे पर हुए बीशन हार्से में 50 से जादा लोग गयल हुए है। गटना की सुचना के बाद पुलीस और फाइवरगेट की टीम है मौके पर पहुँच गई। पुलीस के मताबिक तेज रफ्तार कंटेनर सतारा से मौमई की ओ जा रहा था। इसी दोरान अचानक उसका ब्रेक फिल हो गया। इसके बाद बेकाबू कंटेनर 48 से जादा कारों को टक्कर मारते हुए आगे बढ़ता गया। इन कारों ने कुछ और गाड़ियों को टक्कर मारी। इसके बाद कंटेनर वडगाव पूल के पास टक्रा कर रुप गया। इस गटना के बाद सतारा से मौमई की ओर जाने वाली सड़क पर करीब 2-3 किलोमेटर जाम लग गया। वहें गायलों का इलाज मंगेश कर और नवले हस्पिटल में किया जारा है। कंटेनर का ड्राइवर भी हासे में गायलों गया है। उसका इलाज भी करवा जारा है। ब्रेक फिल होने की वज़ए से उसे गिरफतार नहीं किया गया। टकर कितनी बीशन थी कि वो गाड़ियों की हालत देकर आसारी से समझा जा सकता है। कई गाड़ियों के परखचे उड़ गए, कुछ गाड़ियों को सडक से हटाने के लिए क्रैन की मदद ली गई। किसी गाड़ी का अगला हिस्सा चकना चूर हो गया, तो किसी कार का पिछल कहना चाहते हैं अपनी राइक कमेंट में बताएं।